स्टूडेंट्स, कल मैंने कुछ क्वेश्चन आपको दिया था, आ, उसका मैं आंसर आज बता रहा हूँ, थोड़ा ध्यान दें इसको। मैंने कल आपको series कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए थे। series कॉम्बिनेशन मैंने बताया आपको पहचानना कैसे है series कॉम्बिनेशन को, कि जब भी रेजिस्टेंस में करंट की वैल्यू सेम रहेंगी तो उसे series में बोला जाएगा, और अगर करंट की वैल्यू डिफरेंट है तो पैरेलल में बोला जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन से। यहाँ पे देखिए, <clears throat> यहाँ से मैं अगर ए से करंट का फ्लो स्टार्ट करूँ तो ए से स्टार्ट करूँगा, जाने के लिए मेरे पास तीन रास्ते हैं, ऊपर, इधर और इधर। तो मैं अलग-अलग करंट लेकर जाता हूँ। ऊपर मान लेता हूँ करंट आपका I one है, इसमें है आई टू, इसमें है I three. I one इधर से होते हुए इसमें आएगा, आई टू इधर से होते हुए इसमें आएगा, दोनों मिल जाएंगे, इसमें आ जाएगा I one plus I two. तो सभी में करंट आपको आ गया। अब मैं देखूं तो टू ओम फोर ओम में करंट की वैल्यू है I one और I one, दोनों में करंट की वैल्यू सेम है, इसका मतलब ये दोनों आपके क्या हैं, series में हैं। तो इसलिए for two ohm and four ohm मैं लिखूंगा तो R one equal to two plus four या सिक्स ओम। फिर से इसको रीअरेंज करेंगे तो ये दोनों मिलके एक रेजिस्टेंस बनेंगे कितना, सिक्स ओम। इस तीनों को मैं वैसे ही लिख दिया और ये वाला two ohm four ohm combined होकर कितना हो गया, सिक्स ओम। अब आप फिर से देखें, इसमें करंट कितना है I one, तो इसमें कितना है आई टू। तो आप देखें सिक्स ओम और सिक्स ओम ये आपके क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो हम लिखेंगे for six ohm and six ohm. तो आपको क्या बोला जाएगा, one upon R two equal to, चूँकि मैंने आर वन निकाला है इसलिए मैं are to लिख रहा हूँ, one by six plus one by six, या आप लिख सकते हो two by six R two equal to six by two. Answer आ जाएगा R two equal to three ohm. तो मैं क्या कहता हूँ कि इस दोनों का जो कंबाइंड रेजिस्टेंस है सिक्स ओम और सिक्स ओम का, वो कितना आया, थ्री ओम। तो इसको मैं फिर से रीअरेंज करता हूँ, तो मैं इसको लिखता क्या हूँ इस प्रकार से, ये ए था, ये बी था, ये आपका टेन ओम था, ये सेवन ओम था, लेकिन आपने इस दोनों को कंबाइन करके निकाला तो आपका ये रेजिस्टेंस कितना आया, थ्री ओम आया। तो यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ, थ्री ओम। और फिर से देखिए, अगर मैं करंट को फ्लो कराऊँ यहाँ से तो I one ऐसे आएगा, आई टू I one यहाँ तक, लेकिन इसमें क्या है, आई टू है। तो मैं बोलूँगा कि थ्री ओम और सेवन आपका क्या है, series में आ गया है। तो फिर से मैं series निकालूंगा तो for three ohm and seven ohm, तो हमारा मिलेगा क्या, R three is equal to three plus seven equal to ten ohm. तो ये दोनों कंबाइंड होके कितना आ गया, टेन ओम। लास्ट में फिर से रीअरेंज कीजिए तो ये आपका केवल ये बचेगा ए बी कितना, टेन ओम, और ये दोनों भी मिलके कितने हो गए हैं, टेन ओम।
आपको दिख रहा है सीधा सीधा ये किसमें है, पैरेलल में है, तो मैं इसका आंसर लिखूंगा one upon R equivalent is equal to one by ten plus one by ten. तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू हो जाएगा टू बाई टेन या R equivalent equal to ten by two. Solve करके हम निकालेंगे तो कितना आएगा, फाइव ओम। तो इस क्वेश्चन का आंसर, ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर कितना आएगा, फाइव ओम। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ देखिए, इसको मैं बताता हूँ, थोड़ा ध्यान दें इसको। यहाँ पे ए और बी के बीच इसमें भी पूछा जा रहा है आपसे। फिगर में हर जगह आपको दिख रहा है कि टेन ओम ही है। थोड़ा सा फिगर को ध्यान दें तो आसानी से ये क्वेश्चन आप लगा सकते हैं। सभी क्वेश्चन जितने भी आपके रेजिस्टेंस से रिलेटेड हैं ये बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, बस तरीका आपको सही सही आना चाहिए। जो मैंने आपको बताया है उसको फॉलो करेंगे तो आसानी से हर एक क्वेश्चन को आप लगा सकते हैं। हम स्टार्ट कहाँ से करेंगे कि कहीं से भी हम स्टार्ट कर सकते हैं। जब भी आप कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस का क्वेश्चन लगाएं तो ज़रूरी नहीं कि हम स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करें, आप बीच से भी कहीं से भी स्टार्ट करेंगे आंसर आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ। मैं मान लेता हूँ कि आपको दिख रहा है कि ये वाले दोनों, अगर मैं मान लूँ कि इसमें करंट I one जा रहा है तो सीधा सीधा इसमें अलग वायर है तो ये आई टू जाएगा। तो मैं सबसे पहले कौन सा लेता हूँ, I one और आई टू के लिए, क्योंकि हर एक रेजिस्टेंस टेन है तो टेन टेन लिखूँगा तो कन्फ्यूजन हो जाएगा, इसलिए मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे for I one and I two. ये दोनों आपकी दिख रहे हैं किस में है, पैरेलल में है, तो मैं फार्मूला लिखूंगा one upon R one equal to one by ten plus one by ten, ये आपको मिल जाएगा टू बाई टेन या one upon R sorry R one equal to ten by two या कितना आ जाएगा फाइव ओम। तो इस दोनों का कॉम्बिनेशन कितना आ गया फाइव ओम। फिर से इसको रीअरेंज करते हैं यहाँ से इस प्रकार से, और आपको दिख रहा है ऊपर ये रेजिस्टेंस है, ये ऐसे हो गया। क्यों, इस दोनों को मैंने कंबाइन करके यहाँ पे लिख दिया फाइव ओम, ये है आपका टेन ओम, ये पहले से ही टेन था, ये भी आपका टेन है। अब आप देखें तो सीधा सीधा ये दोनों किस में दिख रहे हैं, series कॉम्बिनेशन में, तो हम लिखेंगे for ten ohm and five ohm. तो series में है तो आप सीधा सीधा लिखेंगे क्या, ten plus five equal to fifteen ohm. ये कंबाइन होकर क्या हो गया फिफ्टीन। फिर से इसको रीअरेंज करते हैं।
ये आपका टेन ओम था, ये दोनों मिलके कितने हो गए? फिफ्टीन ओम। ये आपका क्या है? टेन ओम। अब आप देख के बताइए, ये टेन ओम, ये फिफ्टीन ओम, अब ये किसमें आ गए हैं? ये पैरेलल कॉम्बिनेशन में आ गए हैं। तो हम लिखेंगे for ten ohm and fifteen ohm. तो <clears throat> are to are three लगाता हूँ, चूँकि are to मैंने निकाला हुआ है, इक्वल टू ये पैरेलल में है तो one by ten plus one by fifteen, तो one by R three equal to इसका जब हम एलसीएम निकालेंगे वो आपका थर्टी आएगा, तो ये आपको हो जाएगा three plus two, one upon R three equal to five upon thirty, तो आर थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा? थर्टी अपान फाइव कैंसिल हो गया, कितना आ गया? सिक्स। तो इस दोनों का कॉम्बिनेशन क्या आ गया आपका? इस दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया सिक्स ओम। लास्ट में मैं क्या करता हूँ कि ये टेन ओम था और इस दोनों को कंबाइन करके हमने कितना निकाल दिया? सिक्स ओम निकाल दिया। अब ये आपका लास्ट में एक सीधा स्ट्रेट लाइन बन गया, मतलब ये आपका series कॉम्बिनेशन है। तो आर इक्विवेलेंट आपको मिलेगा टेन प्लस सिक्स या R equivalent equal to sixteen ohm. ये आपका क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर। बहुत ही आसान तरीका है, बस आपको पहचानने आना चाहिए कि वो series में है या पैरेलल में है। आप स्टार्ट कहीं से भी कर सकते हैं। इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर एट में, क्वेश्चन नंबर एट जो आपका है, क्वेश्चन नंबर एट में ये टेन, ये टेन, ये टेन सीधे सीधे दिख रहा है, ये आपके क्या है, ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो इनको ज़्यादा कुछ नहीं करने की ज़रूरत है, डायरेक्ट हम लिखते हैं R equivalent equal to one by ten plus one by ten plus one by ten, ये one by ten plus one by ten plus one by ten, तो आर इक्विवेलेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री बाई टेन या R equivalent equal to ten by three ohm. ये सबसे आसान था कि ये इसमें हर एक रेजिस्टेंस आपका क्या है, पैरेलल में है, तो ज़्यादा कुछ इसमें नहीं करना है। ठीक, इसके बाद जो आपका क्वेश्चन है ये question number seven, question number seven में हम क्या करें, थोड़ा ध्यान दें आप। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही आसान है ये भी। जैसे देखिए हम स्टार्ट करें, अगर इसको देखें ऊपर वाले को फाइव और फाइव, तो ये देखिए एक ही वायर से कनेक्ट है, मतलब इसमें करंट की वैल्यू सेम रहेगी, तो इसका मतलब फाइव और फाइव आपका क्या है, फाइव और फाइव series कॉम्बिनेशन में है। तो जब मैं इसको करेंगे किस प्रकार से, मैं वहाँ पहले फिगर बना लेता हूँ। ये आपका रेजिस्टेंस था, ये इस प्रकार से, ये फाइव ओम है, ये फाइव ओम है, ये टेन है, ये भी फाइव है, ये भी फाइव है। तो <clears throat> इसमें करंट अगर आपका I one है तो इसमें भी आपका I one जाएगा, चूँकि इस एक ही वायर है। तो हम लिखेंगे for current I one and I two. आप देखिए कि ये दोनों रेजिस्टेंस series कॉम्बिनेशन में है, तो फार्मूला हम लगाएंगे five plus five direct add करेंगे तो आर वन इक्वल टू कितना आ जाएगा, टेन ओम। अब आप इसको फिर से रीअरेंज कर सकते हैं। इस प्रकार से ये आपका फाइव है, ये आपका फाइव है, ये टेन है, और इस दोनों को ऐड करके भी आपने क्या निकाल दिया, टेन निकाल दिया। अब देखिए ये जो टेन टेन है ये आपके क्या आ गए, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो हम लिखेंगे for ten ohm and ten ohm. तो ये आपके पैरेलल में है, तो पैरेलल का फार्मूला क्या होता है, वन बाई वन बाई, दोनों को ऐड कर दिया हमने, तो आंसर आपका ये क्या आ जाएगा, टू बाई टेन या R two equal to ten by two, कितना आ गया, फाइव ओम। जब मैं ऐसा करता हूँ, इस दोनों को कंबाइन करके छोड़ता हूँ तो हमारा आ गया क्या, ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से हम बना लेंगे इसको। तो अब देखें इस दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो कितना आया है, हमारा फाइव आया है, तो मैं इसके प्लेस पे फाइव रख देता हूँ। बाकी ये भी फाइव है, ये भी फाइव है, दोनों तो फाइव हैं, तो ये भी मैं क्या लिखता हूँ फाइव, ये भी फाइव। अगर मैं यहाँ से करंट स्टार्ट करूँ आई, तो यही करंट इसमें भी जाएगा, यही करंट इसमें भी जाएगा। इसका मतलब ये तीनों रेजिस्टेंस आपके क्या हैं, ये तीनों रेजिस्टेंस आपके <clears throat> ये तीनों रेजिस्टेंस आपके series कॉम्बिनेशन में है। जब series कॉम्बिनेशन में है तो किस प्रकार से इसको करेंगे, ध्यान दीजिए। R equivalent equal to five plus five plus five या R equivalent equal to fifteen ohm. तो ये आंसर आपका क्या आ जाएगा, फिफ्टीन ओम। ये देखिए आंसर आपका आया हुआ है, ठीक है। ऐसे इसको भी कर सकते हैं आप। देखें एट और एट आपके क्या हैं, ये पैरेलल में है, पैरेलल में ऐड करेंगे, जितना आएगा फिर इसके साथ क्या कर देंगे, series में ऐड कर देंगे, इसका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार से थ्री और थ्री ओम को देखेंगे तो थ्री और थ्री आपके क्या है, series में है, series में ऐड करेंगे तो थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स। बाकी इस सिक्स के साथ क्या कर देंगे, पैरेलल में ऐड कर देंगे। इसको देखिए वन ओम वन ओम आपके क्या है, series में है, तो वन और वन आपका क्या हो जाएगा, टू, फिर टू के साथ क्या पैरेलल में ऐड करेंगे। इस तीनों को देखिए, ये तीनों आपके क्या है, पैरेलल में है। इसको जब पैरेलल में ऐड करेंगे तो सिंगल एक रेजिस्टेंस बचेगा, इसको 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 आप पैरेलल में series में ऐड कर देंगे।
फाइव और फाइव आपका पैरेलल में है, फिर बाद में इससे क्या कर देंगे, series में ऐड करेंगे। ये तीनों आपके क्या है, series में। ये सभी क्वेश्चन I hope आपका लग गया होगा। नेक्स्ट मैं कुछ क्वेश्चन और आपको दे रहा हूँ, उसको भी आपको आज लगाना है। ठीक, thank you.